फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हो? उम्मीद करती हूँ अच्छे से होंगे। तो दोस्तों, आज मैं फिर आप लोग के लिए ज़बरदस्त एकदम नई किचन टिप्स लेके आई हूँ, जो आपके कई घंटों के काम को मिनटों में करेगा। साथ ही साथ समय और पैसे की भी बचत होगी और बहुत ही यूजफुल और अमेजिंग किचन टिप्स है दोस्तों। आपको ज़रूर पसंद आएगा और पसंद आने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, कई घरों में रोटी तो बनती ही है सुबह शाम, तो क्या होता है रोटी बनने के बाद, रोटी बनने के बाद जो तवा होता है दोस्तों हमारा, कम से कम 10 मिनट के लिए ये गर्म रहता है, बहुत ही गर्म रहता है, इसका टेम्परेचर बहुत हाई रहता है, तो इसका हमें सदुपयोग करना चाहिए। तो लहसुन छीलना एक बहुत ही मुश्किल की काम है दोस्तों, बहुत ही भारी लगता है। तो इस ट्रिप से आप लहसुन को, क्योंकि तवा हमारा 10 मिनट गर्म रहता है, तो इसको आपको अलग से गर्म करने की गैस पे आवश्यकता नहीं होगी। तो दोस्तों बस करना कुछ नहीं है, आप इसको इसमें डाल दीजिए। बाद आप क्या कीजिए, इसको ढक्कन लगा दीजिए। दोस्तों 10 मिनट हो गया है, इसको हम निकाल लेते हैं। थोड़ा सा गर्म है फिर भी हम निकाल लेते हैं। तो दोस्तों ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी हो गया। आप हाथों से ऐसे करके मसलेंगे तो ईजिली ये हमारी जो दोनों हाथों की रगड़न से आप इसको मसलेंगे तो ईजिली से ये जो हमारी लहसुन है आराम से निकल जाएगी। और इस तरह से आप जब गरम तवे का इस्तेमाल करोगे तो देखिए कितनी सॉफ्ट हो गई है, क्योंकि मैं नहीं दिखा पा रही हूँ, ये ईजिली से बहुत ही ईजिली, क्योंकि ये सॉफ्ट हो गई है, आराम से ये निकल जाएगा। देखिए आराम से ये निकल जाएगा, ये देखिए फूट गया है अपने आप, क्योंकि ये थोड़ा सा स्टीम भी हो गया है दोस्तों, गर्म भी हो गया है। ये देखिए बढ़िया से इस तरह से आप लहसुन को जो घंटों लगता था छीलने में, छीलने में घंटों नहीं लगेगा और ईजिली से ये पूरी लहसुन निकल जाएगी आपकी। और इस ट्रिक से आप गैस को भी बचा लोगे, क्योंकि तवा हमेशा गर्म रहता है, तो आप इसमें इस तरह से लहसुन पका के इस्तेमाल कर सकते हो, अलग से इसको पकाने की आवश्यकता नहीं होगी। साथ ही साथ ये देखिए ये बहुत ही सॉफ्ट हो गया है। इस ट्रिक से अगर आप लहसुन को पका के चटनी बनाओगे, ये देखिए थोड़ी सी ये पक गई है दोस्तों, ये देखिए गरम तावे पे रोटी बनने के बाद आप इस तरह से गरम तावे का इस्तेमाल कर सकते हो दोस्तों। इस तरह से आप अगर लहसुन की चटनी बनाओगे, ट्रस्ट मी दोस्तों, ये सब्जी बनाओगे तो एक तो ये हेल्दी हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि ये ज़्यादा भुना हुआ तला हुआ नहीं है। भुनने तलने से क्या होता है, इसकी जो न्यूट्रिशन होती है वो कहीं ना कहीं ख़त्म हो जाती है। लेकिन इस तरह से पका के स्टीम करके, एक प्रकार का स्टीम हुआ, हमने ढक्कन लगा दिया और नीचे गर्म था तो ये एक प्रकार से सॉफ्ट हो गया, स्टीम हो गया, पक गया है। तो इस तरह से आप चटनी बनाइए, इसकी सब्जी बनाइए, ट्रस्ट में बहुत ही टेस्टी बनती है, गजब का स्वाद आता है दोस्तों। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और इस तरह से बनाने से जो लहसुन की न्यूट्रिशन होती है वो सौ गुना बढ़ जाता है। तो आई होप ये आपको ये वाली ट्रिप्स बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी दोस्तों। तो लाइक का एक बटन ज़रूर दबा दीजिएगा। दोस्तों ये कैंट आरओ है, हर घर में कैंट आरओ हेल्थ की सुविधा के अनुसार से कैंट आरओ हर घर में लगा हुआ है दोस्तों। तो क्या होता है कि कैंट आरओ का जो पानी होता है, कई घरों में सुविधा नहीं होती है, तो उसके अंदर से जो वेस्ट पानी रहता है दोस्तों, कैंट आरओ का जो एक पाइप होता है जहाँ से वेस्ट पानी निकलता है, तो कई घरों में ऐसे ही रखा रहता है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हमने क्या किया है, एक जुगाड़ लगाया है।
तो यहाँ पे, यहाँ से वेस्ट पानी निकलता है कैंटारो का तो हमने यहाँ पे बाल्टी लगा लिया है दोस्तों, क्योंकि पानी की बूंद बूंद की कीमत तो आप जानते ही है दोस्तों एक एक बूंद का कितना कीमत होता है कहीं कहीं जगह तो पानी की इतनी समस्या होती है कि पानी नहीं मिलता है तो वो वेस्ट जो पानी निकलता है इस पाइप के ज़रिए तो हम इस बकेट में पूरा पानी भर जाता है तो इस बकेट का पानी हम कपड़ा धोने में इस्तेमाल कर लेते हैं, बाथरूम वगैरह सब में इस्तेमाल कर लेते हैं, आगे पीछे धोने वगैरह, गाड़ी सब में जहाँ भी आपको इस्तेमाल करना है इस पानी को आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो मेरे घर में तो ऐसी सुविधा मतलब ऐसा पाइप का व्यवस्था है तो इससे वेस्ट पानी निकलता है तो ये जुगाड़ कर लेती हूँ। आपके वहाँ कैंट आर लगाया है तो आपने पाइप का जो पानी वेस्ट होता है, अगर इस तरह से कोई परेशानी है पाइप की तो अगर आ, इस तरह से परेशानी है तो आप उस पानी को वेस्ट मत कीजिए। कपड़े धोने में घर के अनेक जो काम होते हैं आगे पीछे धोने में कपड़े को धोने में बाथरूम वगैरह सब में आप इस्तेमाल कर सकते हो उस पानी को। तो पानी को वेस्ट मत कीजिए ये बहुत ही अच्छा एक जुगाड़ है जो हम रेगुलर करते हैं और कई सारे पानी को कई लीटर पानी के हम वेस्ट होने से बचाते हैं दोस्तों। तो ये बहुत ही खास ट्रिप है पानी को लेके तो इसको आप ज़रूर फॉलो कीजिएगा। ये वेस्ट पानी को आप बर्बाद मत होने दीजिएगा, उसको भी आप घर के कई कानून कामों में, सॉरी दोस्तों, कामों में इस्तेमाल कर सकते हो। I hope आपको ये छोटी सी पानी की टिप्स पसंद आई होगी। तो दोस्तों, आप तो यहाँ पे गैस का बर्नर है, ये काफ़ी ख़राब हो जाता है। इसमें जो होता है अंदर में कभी कभी हम खाना पकाते हैं, चाय वगैरह सब, दूध सब, दाल सब होता है तो गिर के इसके अंदर चला जाता है, जिसके कारण ये ब्लॉकेज हो जाता है और गंदा भी हो जाता है। तो इसको साफ करने के लिए बहुत सरल सा उपाय है दोस्तों। तो यहाँ पे हम इनो का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इनो से ये पूरी तरह से साफ हो जाएगा। आप इनो के बदले मीठा सोडा भी ले सकते हो। अब हम इसमें करेंगे कुछ नहीं, आप सिरका का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मेरे पास लेमन है, लेमन हर घर में रहता है, तो हम लेमन इसके ऊपर डाल देंगे, जिससे इसकी जो ब्लॉकेज है वो खुल जाएगी और साथ ही साथ ये अच्छी तरह से साफ हो जाएगा दोस्तों। आप मीठे सोडे और जो सिरका होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन लेमन और इनो था तो मैं इसी से साफ कर रही हूँ, इससे बहुत ज़्यादा साफ होता है। ये देख सकते हो, इसको हम अच्छी तरह से 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे दोस्तों, तो ये अच्छी तरह से साफ हो जाएगा इस ट्रिक से। तो दोस्तों ये 15 से 20 मिनट हो गया है, बस इसमें डिप करके रखने से ही आप देख सकते हो कि ये बर्नर साइड साइड से जो काफ़ी डार्कनेस था वो हल्का हल्का एकदम डार्कनेस हट गया है। और इसका जो ब्लॉकेज है, इसमें जो खाने वगैरह सब फंस जाते हैं, दाल वगैरह, चाय दूध जो फंस जाते हैं, इसका ब्लॉकेज भी खुल गया होगा दोस्तों। आप देख सकते हो ये काफ़ी जो गैस हमारा है, ये बर्नर है, काफ़ी पुराना है, आप यकीन नहीं मानोगे 9 से 10 साल हो गया है इसको। इसी ट्रिक से मैं साफ़ करती हूँ, काफ़ी लंबे समय से ये चल रहा है, तब भी ये बहुत ही मजबूत है, बहुत ही अच्छा है। आप देख सकते हो इसको। बस इसको करना कुछ नहीं है, अब इससे हम थोड़ा सा चारों तरफ दोनों बर्नर को रगड़ लेते हैं, मांज लेते हैं। उसके बाद बर्तन मांजना जो होता है, बर्तन मांजने वाला जेल से हम इसको साफ़ कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों कितना चमक गया है, ये हमारा ट्रिक्स कितना काम का है। इस तरह से हम इसको मांज के ले आए हैं और पानी से धो दिया है। इसको ऐसे ही नहीं लगाना है गैस में, नहीं तो क्या होगा, इसमें जंग जंग जो होता है वो लग जाएगा, पानी गीला होने के कारण जंग लग जाएगा। इसको हम सूखे कपड़े से, एकदम सूती कपड़े से अच्छे से पानी इसका हम पोंछ लेते हैं। ये लीजिए दोस्तों, दोनों वर्नल को अच्छे से सूती कपड़े से पोंछ लिया है और लगा दिया है। तो दोस्तों इस ट्रिक से आपका पुराना से पुराना वर्नल भी चमक जाएगा इस टिप को फॉलो करके। और गैस वगैरह किचन की शान होती है, तो रात का डिनर करने के बाद हमें वर्नर से लेके पूरा गैस का जो भी है उसको क्लीन रखना चाहिए। इससे कीड़े मकोड़े, छोटे चींटी जो होते हैं, कॉकरोच वगैरह सब नहीं आएँगे, जिससे हमारे फूड काफ़ी जो वेस्ट हो जाते हैं इन कारणों से वो वेस्ट नहीं होंगे, फूड सेव रहेगा और हम बीमार पड़ने से भी बचेंगे। और गैस हमारा एकदम साफ़ सुथरा रहना चाहिए, गैस का कोने कोने तक साफ़ रहना चाहिए, इससे हमारे किचन की शान बढ़ती है दोस्तों। तो इस ट्रिक से आप पुराने से पुराने वर्नर को भी लंबे समय तक चला सकते हो दोस्तों। तो उम्मीद है आज की जितनी किचन टिप्स की वीडियो थी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर करें, ताकि मैं ऐसे ही यूजफुल किचन टिप्स आप लोग के साथ शेयर कर सकूं। छोटी छोटी किचन टिप्स हैं, लेकिन दोस्तों ये समय की और पैसे की बहुत ही बचत करती है। तो जब तक मैं ऐसे ही यूजफुल किचन टिप्स से मिलती हूँ, तब तक आप इन सारे किचन टिप्स को फॉलो कीजिए और ढेर सारा पैसा बचाइए और समय की बचत कीजिए। Bye bye, take care.